अमावस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूर्वजों का उधार नहीं हुआ, हमारे पूर्वजों का कल्यान नहीं हुआ, कई अधोगती में कोई चला गया है, उसका बस एक बार रोज नहीं जरुवत है, प्रती दिन जरुवत ही नहीं है महिने में एक बार अगर मावस्त्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्थित किया है अशुक यहाँ पर बर्णन कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने सनकाद रिशियों से माँगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही यह कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर शमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन है साथ स्थान शिवलिंग के बताएं हैं जहां पर भूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है साथ स्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंथ लोग का निवास देए हैं साथ स्थान और वो साथ स्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान देव अधिद्यो महादेव के शिवलिंग पर चंदन का लेपन समझ लेना जड़ा बहुत अच्छे से हैं आपको लगता है वो अपन में कोई मॉड़े दिख रहा है या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भव कर लगता है बच्चों को मानी भेज ओंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी, ऐसा हो जाएगा, कोई हमारे कंद, कोई गलत तो नहीं कर रहा है, आपको लगता है, साथ इस्थान, चंदन के बताएं महारा से, पहला शिबलिंग, दूसरा, जहां गनेजी का इस्थान है, मालू में न सब को, जम के बोलो जरा, मालू में न सब को, जहां गनेजी का इस्थान है, वहां, अलक से गनेजी बेठें वा नहीं, शिबलिंग में जलाधारी के ठिक सामने, राइट में गनेज, लेट में कार्ती के बीच में अशोक सुंदरी, तो पहला चंदन, बाबा के शिबलिंग पर, दूसरा, गनेजी पर चंदन की उंगली, तीसरा, शडानंत कार्ती के पर चंदन की उंगली, चौथा, अशोक सुंदरी पर चंदन की उंगली, पाच्वा, जलाधारी पर चंदन की उंगली, छटा, जो शिबलिंग का जल बह रहा है, इसके ठीक विप्रीत की हो, चंदन की उंगली, और सात्वा, चंदन नंदी के मस तक के उपर जो दो सींग लगे रहते हैं उस पर चंदन की उंगली ये कब लगाई जाती है या तो अमावस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूरवजों का उधार नहीं हुआ हमारे पूरवजों का कल्यान नहीं हुआ कई अधोगती में कोई चला गया है उसका बस एक ब सचनदन अगर मेरे देव अधिदमा देव को साथ इस थान पर समर्थित किया है अशुक यहाँ पर बढ़्नकर रही है मेना धन्या और कला की कठा कर रही है तीनों ने संकादी रिशियों से मांगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही ये कैसा होता है जो प इत्रदोश है, आपको ऐसा महसूस होता है, आपको लगता है, तो किसी भी नौरात्री के पहले जो अमावस्या पढ़ती है, अपन अमावस्या पढ़े, आप एक अंदाज लगाईए, तो जिस दिन अमावस्या रहे, उस दिन चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा र कर उस कपूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इसमन करकर जला दीजी, और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रक्ष की चाओं में पक्छियों के लिए डाल दीजी, श्यू महापुराण की कथा करती है, अगर मान लो, पित्र आपको कष्ट दे रहे हैं, पित्र आपको तकलीप दे रहे हैं, कोई काम नहीं होने दे रहे हैं, या कहीं आपको ऐसा लगता है कि पित्रों का दोश है, तो वो पित्र दोश, देवी, अब ये जो आप करेंगे, ये कप कर रहे हैं, अमावस्या के दि उसको जला कर आपने पटक दिया अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का अशिरवाद जो प्राप्त होता है तो घर में से पित्रदोष समाप्त होकर लच्छमी की वृद्धी प्रारंब हो जाती है कारे में सिद्धता आजाती है मान लो अगर पित्रदोष है तो करो नहीं है बड़े अलमास्ती से रहो तो यह पित्रदोष का इसमरण तो यहां सास्त्र कर रहे कि पित्रों का जो लोक होता है पित्र जो लोक होता है उस पित्र लोक में जोसट योगनिया प्रवेश नहीं कर शिम महा कुरान कर रही है, शंकर की कठा कर रही है, एक छोटा सा उपाए अवश्य करिये दो, मान लो आपको लग रहा है कि आपके घर में पित्रदोश है, आपको ऐसा महसूस होता है, मवस्य पढ़ती है, चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकड़ा रख दीजे मान, पूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी हुई कटोरी में ही उसको पित्रों का इस्मन करकर जला दीजे, और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी वी ब्रक्च की चाओं में पक्चियों के लिए ढाल दीजे, श्यों महापुरान की कथा करती है, अगर मा यह जो आप करेंगे, यह कप कर रहा है, अमावस्या के दिन आप उसको रख रहे हैं, अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर आपने रखा कपूर के साथ में, सुभा एकम पड़क गई, उसी दिन उसको जला कर आपने पटड़ दिया, अर्थात उससे देवी और पित्र इन दोनों का आशिरवाद जो प्राप्त होता है, तो घर में से पित्रदोष समाप्त होकर लच्मी की बृद्धी प्रादम्ब हो जाता है। सारे पित्र दोष समाप्त हो जाए। अगर नदी तलाब बावडी कुआ नहीं है, तो पीपल का ब्रक्च हो, या बेलपत्री का ब्रक्च हो, या बट का ब्रक्च हो, उसके नीचे लगा दो पर अमावस्या के दिन लगाएं जरूर, क्यों? क्योंकि अमावस्या 16 दिन तक पित्र मृत्यू लोक में आने के बाद में भोजन ग्रण करते हैं। अम आवस्या के दिन पित्र शाम के समय प्रदोषकाल में संकर भगवान का नाम जाप करकर नदी तलाब बावडी पर पानी पीने जाते हैं। वहां से जल का अच्मन करकर पित्र अपने लोक को चले जाते हैं प्रदोषकाल के समय परुए प्रदोषकाल में जलाशय के पास में बावडी कुआ नदी तलाब के किनारे पर दिया लगाया जाता है दक्षिन की और मुक करकर बत्ती का तो पित्र आशिरवाद देते हुए ज दिया लक्षिन की और बाती का मुक करकर साथ इस्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोक के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंत लोक का निवास देगा और वह साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान जन्सकाइब बेहुत आपको लगता है सुपन में पर टीगर za ही या मर रहा है यह क्या की चला गया है ऐसा भल रंता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा जिनके ऐं पित्र होता है काल्सरब दोश होता है वास्तू दोश ता है वहें उनको ज्यादा कुछ नहीं करना होना, माराज एक बेल का फल लीजिए, उसके अंदर का जो गुर्दा होता है, अंदर का जो भाग होता है, उसको निकाल लीजिए, और उस बेल के फल में आटा सेख कर, उसमें शक्कर मिलाकर, उसको उसके अंदर कर लीजिए, अमावस्या के दिन, सुबहा 10 वजे से तहले, उसको अपने घर में गुमाने के बाद में, जिस जिसको कालसरफ दोष पताया है, पित्र दोष बताया है, या वास्तु दोष का इसमन बताया है, घर में सब्धुर गुमा कर, अपने परिवार का हाथ का इस्पर्श करा कर, बिलती है और हमारे घर के कारे सफल होना प्रारम्ध हो जाए पति कुमानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस्थान चंदन के बताएंगे बाबा के श्रिलिंग पर दूसरा गणेज जी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानन्त कार्ती के परचंदन की उंगली, चवथा अशुक सुन्दरी परचंदन की उंगली, पाँचवा जलाधारी परचंदन की उंगली, छटा जो शिवलिंग का जल बह रहा है इसके ठीक विप्रीत की हो चंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के ऊपर जो दो सींग लगे रहते हैं उस पर चंदन की उंगली ये कब लगाई जाती है या तो अमवस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूरवजों का उधार नहीं हुआ हमारे पूरवजों का कल्यान नहीं हुआ कहीं धोगती में कर दोज नहीं किरुए चार दिन धुपा नची चले बाति के समय वात करें ना पित्र दोडोश घर में बिचेज चिर-चिर हो जाया है idag समय लोट सिर्चिर हो रहे हैं फित्रदोश कोने जिंए मानगा का आधग्र ना करें सम्मान। परें तेज आवाज में बात करें समय लो पित्रदोश पित्रदोश मालू पड़े और इतने से भी अगर अपनी समस्थ से परिवार कर कोई एक भी जब-जब भोजन करने वेठें तब तब उसकी ठाली में बाल आए तो भले वो होटल में खाय तो भी बाल आजा वो कही खाना में रहा है समझ लेना कि पित्र आप से कुछ मांग रहे हैं पित्र आप से कुछ चाहते हैं महाराज एक बेल का फल लीजिए क्या लेना है बेल का फल बेल पत्री का जो फल होता है उसको ले लो उसके अंदर का जो गुर्दा होता है अंदर का जो भाग होता है उसको निकाल के दिन, सुबहा 10 वजे से पहले, उस बेल थल में, जिसमें तुमने पंजेरी भरी है, आठा सेकर भढ़ाय शक्तर के साथ में, उसको अपने घर में घुमाने के बाद में जिस जिसको फालसर्प दोस्ट बताया है पित्र दोस्ट बताया है या वास्तु दोस्ट का इस्मन बताया है घर में सब्दूर घुमाकर अपने परिवार का हाथ का इसपर्श कराकर पीपल के पेड़ के नीचे ताखड़ा खोर कर उस बेल पत्र के उस फल को दाब दीजिए माराज के वाल एक अमवस्या करना रहता है पित्रों के दोश से मुक्ती मिलती है और हमारे घर के कारे सफल होना प्रारम्ध हो जाते है कारे की सफलता होती है कारे में सफलता प्राप्त होने लग को हम तो कई भार करते हैं महारजी अगर ऐसा लगे किसी ओशदी को आप ले रहा है मालूम पड़े कि ओशदी आपको लग नहीं रही है शिमहापुरण की बता करें आप नहीं लग रही है आपने ओशदी बहुत दिनों से ले रहा है कोई प्रदोष की प्रदोष कम से कम प्रदोष नहीं हो और बिमारी जरा दवाई लगी नहीं रही हो तो बिना प्रदोष के भी कर सकते हैं उसको पानी में गलाईए आदा गंटा पानी में जैसे आपको सुभा मंदे जाना पानी जरा गंटा पानी में से पहले तो बिमारं गल्ती हैं ऊशती देने से पहले कि वो शदी अपना कारे करना प्रारम कर देगी और वो सुस्त होना प्रारम कर देगी